Hello everyone, welcome to my channel Deepak Diya Khanna vlogs. कैसे हैं आप सब लोग? होप आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। तो यहाँ पर मैं आप लोगों के संग एक बात शेयर करना चाहती हूँ जो कि आपके लिए शायद बहुत ज़्यादा यूज़फुल साबित होगी। आप लोग शायद अलर्ट हो सकते हो इस ऐप से। तो मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ जो भी मेरा इस ऐप के साथ रहा है। बाकी मैं किसी की कुछ भी एक्सपीरियंस नहीं जानती हूँ, मैं बस अपना जानती हूँ, तो मैं अपना ही शेयर कर रही हूँ। और ये इतना मुझे पता है कि ये मेरे साथ साथ दो से तीन यूट्यूबर के संग और हुआ था, लेकिन मैं अपने, अपना जो एक्सपीरियंस है वो शेयर कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि मैंने इस ऐप के साथ सबसे पहले काम किया था तीस मई को। इन्होंने मुझे उनतीस तारीख को शाम को बोला कि एक वीडियो बनेगी और आपको बनानी है और कल ही चाहिए हमको। तो मैंने कहा ठीक है। मैंने वो वीडियो बनाई डेढ़ मिनट की। उन्होंने मुझे वन थाउज़ेंड रुपीज़ दिए और वो वन थाउज़ेंड रुपीज़ हमको पेमेंट कैश वगैरह नहीं मिलती है ना पेटीएम वगैरह करते हैं। उन लोगों ने क्या किया कि वो जो है वो हम उनके जो वो जो शॉपिंग ऐप थी ना उसी के अकाउंट में उन्होंने क्रेडिट कर दी, तो उससे हमको शॉपिंग करनी होती थी। तो मैंने भी शॉपिंग कर ली, मैंने दो बेडशीट मंगा ली जो कि बहुत अच्छी थी, क्योंकि वो जो कंपनी थी वो बेडशीट वगैरह बनाती नहीं थी और जो कंपनियाँ उसके साथ जो जुड़ी हुई थी वो ये सब चीज़ें प्रोवाइड करवाती थी। जैसे कि हर कंपनी जितनी भी शॉपिंग ऐप होती है उससे बहुत सारी कंपनीज जुड़ी होती है वो जो प्रोवाइड करवाती है अपने आइटम्स वगैरह। तो यहाँ पर भी जब मैंने उनसे ये पहला ऐड किया था उनका, तो मैंने जो पैसे मांगे थे अपने, जब मेरी ऐड पूरी हो गए थे, मैंने नेक्स्ट डे पैसे मांगे थे, तब भी उन्होंने मुझे फोर्स करने के बाद चार पाँच दिन बाद मेरे जो जो शॉपिंग ऐप का अकाउंट था उसमें फोर्स करने के बाद चार पाँच दिन बाद क्रेडिट करे थे बहुत ही मुश्किल से, ठीक है। फिर उसके बाद आ, मेरा इसके साथ काम ख़त्म हो गया। तो क्या होता है ना कि जब एक कंपनी के पास हमारा फ़ोन नंबर चला जाता है ना, तो उनको दोबारा जब करवानी होती है तो वो फ़ोन कर लेते हैं। तो पहले जो मैनेजर थी, जो कि जिसने मुझसे काम करवाया था, वो एक लड़की थी। उस लड़की का नाम मैं अभी ले नहीं रही हूँ क्योंकि मैं उसकी कंप्लेंट उस शॉपिंग ऐप के बिजनेस मेल पे कर चुकी हूँ। और फिर उसके बाद जब सेकंड बार मेरे पास कॉल आई तो वो किसी लड़के की थी। पहले एक दिन पहले लड़के ने हैंडल किया, उसको लगा हुआ कि कुछ शायद ये लोग गलत कर रहे हैं, तो उसने कहा कि मैं नहीं कर रहा। तो मुझे फिर तीसरे बंदे ने, मतलब दूसरे लड़के ने हैंडल किया एज ए मैनेजर, ठीक है। उन्होंने मुझको समझाया कि ऐसे ऐसे तीन वीडियोस बनेगी, उन्नीस बीस इक्कीस, हम आप हमारी ऐप के बारे में प्रमोशन करेंगे और सेम वीडियोस तीनों दिन आप डाल सकते हो, डेढ़ मिनट की वीडियो होगी। और अगर आपके तीन हज़ार से ऊपर व्यूज़ जाते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये पर वीडियो के मिलेंगे।
तो तीन हज़ार व्यूज़ नॉर्मल हैं, मेरे आ गए थे पर वीडियो पे। मेरे जो डेली ब्लॉग्स थे, उनकी स्टार्टिंग में मैंने वो डेढ़ मिनट की वीडियो ऐड करी थी। मैं लिंक जो है चारों वीडियोस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर दूँगी, ठीक है? आप देखना कि मैंने किस किस पर आ, इस ऐप के बारे में बताया है। तो मैंने वो तीनों वीडियोस कर ली। मुश्किल क्या हुई, मैंने 19, 20, 21 जून के बाद उनको कांटेक्ट किया। बल्कि मैं तो 19 को जैसे मैंने वीडियोस डाली, मैंने उसका लिंक सेंड कर दिया कि ये मेरी वीडियो का लिंक है, देख लीजिए, चेक कर लीजिए, मैंने आपकी वीडियोस में ऐड करी हुई है। जैसे कि हम सभी कंपनीज़ के साथ करते हैं, जब भी उनका आ, कोई भी प्रोडक्ट या कोई भी चीज़ शेयर करते हैं या वीडियो बनाते हैं उनके प्रोडक्ट के लिए, तो हमें लिंक उनको शेयर करना पड़ता है कंपनी को। तो सेम टू सेम मैंने इनके साथ भी किया। तो जब मेरी तीनों वीडियो कंप्लीट हो गई ना, तो मैंने उनको कांटेक्ट किया, तो उन्होंने कहा आपके दो तीन दिन में पैसे आ जाएंगे आपके लाइम रोड अकाउंट में और आप इससे शॉपिंग कर लेना। तो यस, मैं Limeroad App के बारे में बात कर रही हूँ। तो Limeroad App वालों ने क्या किया, उसके बाद फ़ोन उठाना बंद कर दिया, व्हाट्सअप मैसेज का रिप्लाई देना बंद कर दिया, फ़ोन ही उठाना बंद कर दिया। उसके बाद इतनी नौबत आ गई कि वो फ़ोन स्विच ऑफ करना पड़ा। पता है क्यों? क्योंकि सिर्फ मैं नहीं थी, और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स थे जिन्होंने, जिससे इन लोगों ने काम करवाया था। और मैंने जब जिसने मुझसे सबसे पहले तीस मई को काम करवाया था, मैंने उस लड़की को कांटेक्ट किया, तो उसने क्या किया, पहले तो मैं फ़ोन उठा लिया, मुझसे बात की। जैसे ही मैंने उसको बताया कि मैं Deepak Diya Khanna बोल रही हूँ और आपने तीन वीडियोस मेरे से करवाई, तो उसने हिंदी छोड़ के बंगाली में बात करना शुरू कर दिया। बंगाली मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, आप क्या कह रही हैं, आप क्या कह रही हैं। उसने बंगाली में बात करना शुरू कर दिया। चलो एक हफ्ता बीत गया, हमको लगा दस दिन में दे देंगे, पंद्रह दिन में दे देंगे, लेकिन अगर कोई इस तरीके से करता है कि हिंदी छोड़ के बंगाली में बात करने लग जाए और बोले मैं तो जानती नहीं आप कौन बोल रहे हैं, तो ये तो सरासर फ्रॉड ही है। और ये फ्रॉड ही था क्योंकि मैंने जब इस लड़की के बाद जो मैनेजर जुड़ा था ना, मैंने उससे बोला कि ये गलत बात है, तो उसने पूरा बताया कि मेरा भी फ़ोन नहीं उठा रहे हैं, मैं खुद परेशान हूँ, मुझे फ़ोन पे फ़ोन आ रहे हैं। और मैंने उनसे बोला कि मैं इस तरीके से यूट्यूब पे बता दूँगी, तो उन्होंने बोला कि आप बता सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मैं इस इस कंपनी को छोड़ के मैं तो दूसरी कंपनी में भी बात काम कर सकता हूँ, नाम तो कंपनी का ही ख़राब होगा। तो मुझे ये नहीं पता कि कंपनी का जो ओनर है उसको पता है भी या नहीं भी कि उनके जो कर्मचारी है वो इस तरीके के फ्रॉड करते हैं या नहीं। लेकिन मुझे इस कंपनी की एक चीज़ और सबसे बुरी लगी, वो किसी भी बिजनेस मेल का रिप्लाई नहीं करते हैं। कस्टमर केयर के इतने सारे नंबर दे रखे हैं, लेकिन कस्टमर केयर का एक भी नंबर चालू नहीं है। आप लोग खुद भी ट्राई कर सकते हो। तो उन्नीस, बीस, इक्कीस। तो आप देख सकते हो एक महीने से ऊपर का टाइम हो रखा है। स्विच ऑफ़ कर रखा है शायद, भाग भी चुके हैं वो लोग कंपनी छोड़ के, इतने सारे लोगों का पैसा ठग कर। तो वो भाग भी चुके होंगे, फ़ोन नहीं उठा रहे हैं। और बीच में जब मेरे पापा एक्सपायर हो गए थे, एक दिन आए, आप अपना ना लाइम रोड अकाउंट का आईडी शेयर कर दो। मैंने कर भी दी, क्योंकि मैंने, आप समझ लीजिए, मैंने एक हफ़्ते तक उनको कांटेक्ट किया, फिर उसके बाद मेरे पास इतना टाइम नहीं था। और कांटेक्ट भी कैसे किया, बस मैं रिमाइंड करवाती थी, सर पेमेंट नहीं आया, सर पेमेंट नहीं आया। और इतना रिमाइंड करवाना तो बनता ही है। और फिर उसके बाद मेरे पास इतना टाइम नहीं रहता था, क्योंकि मैं मैं कमेंट का रिप्लाई नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि मेरे पापा बीमार थे और अभी मेरा माइंड बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब चल रहा है, तो मैं अभी भी कमेंट का रिप्लाई नहीं करती, बट मैं अपने काम पे फोकस करना चाहती हूँ, मैं आगे तक काम करना चाहती हूँ, इसलिए मैं रेगुलर रहना चाहती हूँ, बस मैं इतना जानती हूँ। तो उस टाइम मैंने उनको छोड़ दिया था, मैं भूल भी गई थी। और फिर उन्होंने मुझे चार पाँच तारीख में फिर व्हाट्सअप किया कि अपनी डिटेल शेयर कर दो, मैंने फिर कर दी। फिर उसके बाद कोई रिप्लाई नहीं। फिर मैंने उसके बाद बोला सर क्या हुआ, उसका कोई रिप्लाई नहीं। मैंने उनको बताया भी था कि मैं वीडियोस डालने वाली हूँ आप लोगों के अगेंस्ट, तो उन्होंने उसका भी कोई रिप्लाई नहीं दिया है। और कस्टमर केयर का एक भी नंबर नहीं लग रहा है, बिजनेस मेल का वो लोग रिप्लाई नहीं करते हैं। एप्लीकेशन अगर आप डाउनलोड करते हो उस ऐप की, तो वो बार बार रिमाइंड करवाएंगे अपने ऑफर्स के बारे में। ऑफर्स के बारे के बारे में वो आपको दस बार जानकारी देंगे, लेकिन कस्टमर का शॉपिंग करने के बाद कोई रिप्लाई नहीं देंगे। और ये तक कि किसी भी मेल, कोई भी मेल कर लो आप लोग, उसका कोई रिप्लाई नहीं देने वाले। तो मैं जितने भी नए क्रिएटर्स हैं या जो भी यूट्यूबर्स उन लोगों के संग जुड़ने वाले हैं या काम करने वाले हैं, तो मैं उनको बता दूं कि पैसा नहीं देते हैं वो लोग, फ्रॉड करने हैं आजकल। तीन वीडियोस बनवाई थी, तीनों वीडियोस का एक भी रुपया नहीं दिया है। छः हज़ार मेरे बनते हैं, छः हज़ार वो लोग खा चुके हैं, नहीं देंगे और मुझे चाहिए भी नहीं अब। लेकिन मैं आप लोगों के बारे में, मैं आप लोगों को खुल के बता रही हूँ कि इस, इस ऐप ने मेरे संग क्या किया है, ठीक है ना। और मेरे संग नहीं, दो तीन यूट्यूबर्स ने और किया है, शायद मेरी वीडियो देखने के बाद वो भी शेयर करें अपने दिल की बातें, ठीक है ना। तो और वैसे भी हमने सोचा था कि एक्शन लेंगे, और मैंने एक्शन, मैंने बिजनेस मेल किया, नहीं रिप्लाई आया, तो मुझे वीडियोस में बताना बनता है। मेरे कहने पे आप लोगों ने उस ऐप को रिस्पॉन्स दिया था, तो मेरे कहने पे ना आप शॉपिंग करो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो भी यूट्यूबर्स काम करने वाले हैं Limeroad App के साथ, मैं उनको बता दूं पैसा नहीं मिलने का। हम बहुत ही टाइम निकाल के वीडियोस बनाते हैं ऐप के बारे में। एडिटिंग करनी पड़ती है, सब कुछ करना पड़ता है, मेहनत लगती है। और जब मेहनत के बदले फ्रॉड मिले ना तो बहुत दुख होता है। तो मत करना काम। छः हज़ार रुपये मेरे पानी पैसे डूब गया। इस लॉकडाउन में छः हज़ार रुपये बहुत मायने रखते हैं सभी के लिए। तो वो डूब गया मेरा इस फ्रॉड के चक्कर में। मेरा एक्सपीरियंस इस ऐप के संग बहुत ही बुरा रहा है और मैं आगे इस ऐप के संग काम बिल्कुल भी नहीं करने वाली हूँ, बिल्कुल भी नहीं करने वाली हूँ। बहुत बेकार लोग हैं, रिप्लाई तक नहीं करते, स्विच ऑफ कर रखा फ़ोन और लैंग्वेज बदलने में तो माहिर हैं। लड़की लड़की हो के इतनी चालाकपंती मैंने कभी किसी में नहीं देखी। तो चलिए मैं इस वीडियो को यहीं पर एंड करती हूँ। होप मेरी जो ये बात है बहुत सारी यूट्यूबर्स तक पहुँचे और जो भी काम करने वाले हैं Limeroad App के साथ वो प्लीज़ मत करना, पैसे नहीं देंगे वो लोग। अगर आप काम करना चाहते हैं तो उनसे डिमांड कीजिए कि पहले पैसा दीजिए, ठीक है? बस इतना ही बोलूँगी। Bye bye, take care.